हेलिकॉप्टर गोटाले को लेकर आज भी राज्यसावा में संग्राम जारी रहा कॉंग्रस और बीजेपी पूरी तरह से आमने सामने आ गई है गुलाब नभी आज़ाद और सुब्रमन्यम स्वामी के बीच आज तीखी बहस भी हुई गुलाब नभी आज़ाद ने सुवामी पर जम कर हमला बोला वहीं सुवामी भी अपने रुख पर अड़े रहे देखते हैंक रिपोर्ट ओगस्टा वैस्टलेंड हेलिकॉप्टर डील पर आए इटली के फैसले ने देश की सियासत को हिला कर रख दिया है जहां एक तरफ बीजेपी ने कॉंग्रिस पर हमला वर रुख अख्तियार कर रखा है वहीं सत्ता पक्ष की ओर से हो रहे हमले को बेसर करने के लिए कॉंग्रिस ने भी तेवर आकरामक किये हुए है गुरुआर गोबी समुद्दे को लेकर राजसभा में जोरदार हंगामा हुआ वेस्टलेंड हलिकॉप्टर खरीद मामले में घूस खोरी को लेकर जैसे ही बीजेपी सांसत सुबरमर्यम स्वामी बोलने के लिए खड़े हुई कॉंग्रेसी सांसिदों ने इनका विरोध शुरू कर दिया इस दोरान गुलाम नभी आज़ाद और सुबरमर्यम स्वामी के बीच भी तीखी बहस हुई गुलाम नभी आज़ाद ने स्वामी पर हमला बोलते हुए कहा कि वो सड़क की भाशा बोलते हैं उन्हें संसत्ती मर्यादा का ख्याल नहीं है जिस पर सुबरमर्यम स्वामी ने कहा कि ये एटली के सम्विधान को मानते हैं इसलिए हंगामा कर रही है वह अब ये मामला सुप्रीम कोट में पहुच गया है सोनिया गांदी, मनमोहन सिंग, एहमत पटेल और अन्य के खिलाफ एफ आयार की मांग को लेकर याची का दाखिल की गई है अगले हफते इस मामले पर सुनवाई होगी वही अब इस मामले में एक नया मूर आता दिख रहा है अगस्ता हेलिकॉप्टर सौदे में संदिक बिचौलिय क्रिश्चन मिशेल के एक इंटर्व्यू ने मामले में नया पेच ला दिया है अंग्रेजी अखबार दा हिंदू को दिये इंटर्व्यू में मिशेल ने कहा है कि मैं जीवर में कभी कॉंग्रे सद्यक्ष सौनिया गांधी से या गांधी नाम वाले किसी व्यक्ति से नहीं मिला मैं राजनीती का शिकार हूँ इटली की कोर्ट में पेश जिस दस्तावेज में सिगनोरा गांधी की बात कही गई है वो मेरे हाथ के लिखे नहीं है संदिक दिपिचोरिये क्रिश्चन मिशेल की बात कितनी सही है और कितनी गलत ये जांच के बाद साफ हो जाएगा लेकिन अब मामला सुप्रीम कोर्ट में आ चुका है और CBI भी मामले की जांच कर रही है लेकिन इटली कोर्ट के फैसले पर अगर सुप्रीम कोर्ट ने भी मोहर लगा दी तो कॉंग्रेस के वरिष्ट नेताओं की मुश्किले बढ़ना तय है